ज्वर, फीवर, बुखार होते ही हम तुरंत एलोपैथी की दवाई लेते हैं। प्रेग्नेंट लेडीज़ को तो कभी भी एलोपैथी की बुखार की दवाई नहीं लेनी चाहिए, उससे बच्चे अपंग हो सकते हैं, बच्चों को जन्म से ही डायबिटीज़ की प्रॉब्लम हो सकती है और भी डिफरेंट प्रकार के ऑटोइम्यून डिजीज़ से आपके बच्चों को गुजरना पड़ सकता है। इसलिए प्रेग्नेंट लेडीज़ को तो ये चाहे वो क्रोसिन हो या पैरासीटामोल आदि हो, इन दवाइयों से बचना ही चाहिए। गिलोय का सेवन करना चाहिए। बच्चों को भी बुखार की तेज़ दवाई मत दीजिए। बच्चों को बुखार की तेज़ दवाई देने पर और उनको टाइफाइड की कोई भी तेज़ दवाई देने पर, यहाँ तक कि पेट के कीड़े की भी कोई आप उनको दवाई देते हैं, तो ये सारी एलोपैथी की दवाइयाँ हमारी बॉडी के जो सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं, बहुत संवेदनशील हमारे शरीर की अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, उनको जो है ये नुकसान पहुँचाते हैं। हमारे खास करके जो पेनक्रियाज के सेल हैं, उन बीटा सेल्स को ये डैमेज कर देते हैं और डायबिटीज हो जाती है। इसलिए बुखार होने पर ज्वरनाशक क्वाथ का ही सेवन करें। ज्वरनाशक क्वाथ और ज्वरनाशक वटी हर घर में रखें। गिलोय का ही सेवन करें। निन्यानवे प्रतिशत किसी भी तरह का बुखार हो वो गिलोय से ही अच्छा हो जाता है। गिलोय घनवटी भी सेवन कर सकते हैं, गिलोय का काढ़ा भी पी सकते हैं। एक बात मैं और ख़ास कहना चाहता हूँ, किसी किसी को हर तीसरे महीने छठे महीने बुखार हो ही जाता है, साल में एक दो बार तो बुखार होता ही है। नियमित रूप से आप PRANAYAM करेंगे तो आपका इम्यून सिस्टम इतना अच्छा रहेगा, आपको कभी बुखार होगा ही नहीं। और जिनको हर तीसरे महीने छठे महीने, किसी को तो साल में एक बार बहुत तेज बुखार आता है, उन सब के ऊपर हमने प्रयोग करके देखा है कि गिलोय घनवटी एक एक गोली बस खिला दीजिए। और यदि किसी को का बहुत ही इम्यून सिस्टम वीक है तो सुबह सुबह दो गोली, एक या दो गोली सुबह खाली पेट गिलोय घनवटी खाइए, जिंदगी में आपको कभी बुखार हो गया। और उन बुखार होने के बाद में भी आप गिलोय का सेवन कीजिए, और ज़्यादा बुखार है तो ज्वरनाशक क्वाथ और ज्वरनाशक वटी का सेवन कीजिए। किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। बच्चों से लेकर के प्रेग्नेंट लेडीज से लेकर के आम आदमी कोई भी इनको ले सकता है और ये बुखार का सौ प्रतिशत शर्तिया इलाज है। चिकुनगुनिया एक ऐसा रोग है जिसका एलोपैथी में कोई इलाज नहीं है। चिकुनगुनिया होने पर एक तो बुखार बहुत दिनों तक रहता है और सबसे बड़ी परेशानी यह होती है कि उसमें हाथ पैरों में, हड्डियों में दर्द होने लगता है और कहीं इसको बंदरगुनिया बोल दे, बोल देते हैं, कहीं और अलग अलग नामों से इसको लोग जानते हैं। ऐसा बुखार होता है जिसमें आदमी का पूरा शरीर दुखने लगता है और बाद में अर्थराइटिस जैसी स्थिति हो जाती है और आदमी ठीक से चल फिर नहीं पाता है। तो इसके लिए जो सामान्य रूप से बुखार होता है तो एलोपैथ में भी टेम्परेचर को कम करने के लिए दवाई दे दी जाती है, लेकिन इसका शरीर की हड्डियों और मांसपेशियों पर बहुत दुष्प्रभाव पड़ता है। तो क्या करें? तो इसमें एक तो गिलोय की गोली, गिलोय घनवटी के नाम से हम तैयार करते हैं पतंजलि में, दो दो गोली सुबह शाम खिला सकते हैं, बच्चों को एक एक गोली खिला सकते हैं। इससे बुखार भी कम होगा और साथ में ये हड्डियों पर और मांसपेशियों पर प्रभाव भी इसका कम हो जाएगा। जब चिकुनगुनिया ज़्यादा बढ़ जाता है तो पूरा शरीर बेकार हो जाता है और अर्थराइटिस जैसी स्थिति बन जाती है। तो ऐसी अवस्था में अश्वगंधा के कैप्सूल, शिलाजीत रसायन, चंद्रप्रभावटी, ये भी ज़बरदस्त लाभ करते हैं। और किसी को लंबा चल चिकुनगुनिया चल गया हो, अर्थात चिकुनगुनिया लंबे समय तक शरीर में यदि रह जाता है तो फिर और ज़्यादा तकलीफ होती है। तो ऐसी अवस्था में चंद्रप्रभावटी, शिलाजीत रसायन के साथ साथ उसको कैशोर गुग्गुल भी दिया जा सकता है और उसका भी रिजल्ट हमने बहुत ज़बरदस्त देखा है। हंड्रेड परसेंट चिकुनगुनिया अच्छा हो जाता है। चिकुनगुनिया के रोगी को यदि किसी भी दवा से बुखार भी न उतर रहा हो तो गिलोय के साथ साथ उसको ज्वरनाशक क्वाथ, ज्वरनाशक वटी और महासुदर्शन घनवटी भी दे सकते हैं। महासुदर्शन चूर्ण थोड़ा ज़्यादा कड़वा होता है, इसलिए महासुदर्शन चूर्ण सब लोग नहीं खा सकते, तो महासुदर्शन घनवटी ले सकते हैं जो हम तैयार करते हैं। तो ये AYURVEDA का इलाज चिकुनगुनिया में सौ प्रतिशत लाभप्रद है। जिनको भी चिकुनगुनिया की प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे आठों PRANAYAM जरूर किया करें। भस्त्रिका धीरे धीरे, कपालभाति, ये भी पाँच दस पंद्रह मिनट धीरे धीरे, बाह्य PRANAYAM, उज्जाई, ये गले और थायराइड के लिए भी अच्छा होता है, अनुलोम विलोम, भ्रामरी और उद्गीत, प्रणव PRANAYAM, ये सब करने से चिकुनगुनिया की रोगी का पूरा बॉडी का मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाता है और इसके शरीर में किसी भी तरह का दर्द नहीं रहता है।
डेंगू, चिकनगुनिया, ये ऐसी बीमारियाँ हैं जिनका मॉडर्न मेडिकल साइंस में, एलोपैथी में इलाज है ही नहीं। जब भी किसी को डेंगू या चिकनगुनिया होता है तो एलोपैथी में सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देते हैं। AYURVEda में हम सिस्टम को अच्छा करते हैं। अर्थात जब किसी को डेंगू होता है तो उसको बुखार हो गया तो बुखार के लिए दवाई दे देंगे, दस्त हो गया तो दस्त के लिए दे देंगे दवा, उल्टी होगी तो उल्टी के लिए दवा दे देंगे। लेकिन डेंगू में जो प्लेटलेट्स कम होते हैं और उसी के कारण से फिर आदमी की मौत हो जाती है, उसके लिए एलोपैथी में कोई दवाई नहीं है। प्लेटलेट्स चढ़ा भी देते हैं तो फिर डाउन चले जाते हैं, तो क्या करें? तो ऐसी अवस्था में गेहूँ के जवारे का रस, एलोवेरा का रस और गिलोय का रस, ये तीन रस पिला दें। और यदि तीनों एट ए टाइम ना मिल पाए तो एलोवेरा जूस तो आपको पतंजलि का ही तैयार मिल जाता है और गिलोय की गोली भी आपको तैयार मिल जाती है। ताज़ा गिलोय भी पूरी हिंदुस्तान में इसको कहीं गुडूची बोलते हैं, कहीं गुर्च बोलते हैं, कहीं गड़ो बोलते हैं, कहीं तेपा तिगा बोलते हैं। पूरे देश भर में गिलोय मिलती है। इस गुड़वेल, गुर्च, अमृता, इसका रस ये प्लेटलेट्स को एकदम से बढ़ा देता है। ताज़ा मिल जाए तो सबसे अच्छा, नहीं तो गिलोय के हम गिलोय घनवटी गोली भी बनाते हैं और गिलोय का क्वाथ भी हम उपलब्ध कराते हैं। गिलोय का क्वाथ मिले तो उसको उबाल करके उसका काढ़ा बना लेना चाहिए, नहीं तो गिलोय की गोली ले लेनी चाहिए। ये एलोवेरा ये भी तुरंत जो है प्लेटलेट्स को बढ़ा देता है। हमने तो देखा है जिनका दो चार हजार पर भी प्लेटलेट्स आ गया था और एप्लास्टिक एनीमिया जैसी प्रॉब्लम जिनको हो गई थी। किसी किसी बच्चों को ऐसे ही प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, लेडीज़ को भी किसी को प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, तो उनके शरीर में कहीं पर भी चोट लग जाए, ऐसे दबा दें तो उनको काला काला निशान पड़ जाता है ऐसे शरीर में, तो समझ लो कि आपके शरीर में प्लेटलेट्स की कमी, और ब्लीडिंग यदि शरीर में से रुकती नहीं है कहीं से भी, तो भी प्लेटलेट्स की कमी के कारण से अक्सर ये होता है। और इसका एकमात्र इलाज है घृत कुमारी, एलोवेरा, गिलोय और गेहूँ का जवारा। इसमें पपीते के पत्तों का रस भी बहुत ज़बरदस्त लाभ करता है। पपीते के पत्तों का रस भी ऐसे ही करीब एक, एक दो पपीते के पत्ते ले लिए, उनको कूट लिया और थोड़ा सा पानी भी मिला दिया, तो आधा कप ये सुबह, आधा कप शाम को खाली पेट पिला दिया। ऐसा करने से डेंगू अच्छा हो जाता है। डेंगू के रोगियों का प्लेटलेट्स बढ़ाने के साथ साथ उनका टेम्परेचर कम करने के लिए, उनका फीवर कम करने के लिए भी गिलोय बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। इसके साथ साथ हमने एक ज्वरनाशक क्वाथ और ज्वरनाशक वटी भी बनाई है, वो भी साथ में ले लें तो बुखार भी ठीक हो जाएगा, डेंगू भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, प्लेटलेट्स एक एक दिन में ही पांच पांच दस दस हजार बढ़ने लगते हैं। तो आपने पहले ही दिन ये गिलोय का, घृत कुमारी का, गेहूं का, जवारे का सेवन करवाया और आप देखेंगे और ये पाएंगे कि प्लेटलेट्स पाँच सात दिन के अंदर ही लाखों की संख्या में बढ़ जाएंगे, करीब तीन से चार लाख के बीच रहने चाहिए, तो आपके प्लेटलेट हंड्रेड परसेंट नॉर्मल होंगे और डेंगू अच्छा हो जाएगा। स्वाइन फ्लू के लिए एलोपैथ में वैक्सीन दी जाती है, लेकिन कई बार उससे भी लाभ नहीं हो पाता है और स्वाइन फ्लू का रोगी कई बार जिंदगी से हाथ धो बैठता है। AYURVEda में स्वाइन फ्लू का भी इलाज है। हमारे पूर्वज ऋषि मुनियों ने जड़ी बूटियों पर वर्षों वर्षों तक शोध किया, अनुसंधान किया और उसके बाद विरासत में वो जड़ी बूटियों का ज्ञान हमें मिला है। हमने ज्वरनाशक क्वाथ और ज्वरनाशक वटी का उपयोग करवा करके एक दो का नहीं, सैकड़ों हजारों रोगियों को यह हमने जो है सामूहिक रूप से ये ज्वरनाशक क्वाथ और ज्वरनाशक वटी का सेवन करवाया और जहां जहां ये स्वाइन फ्लू फैल रहा था वहां वहां हमने इसका सौ प्रतिशत परिणाम पाया। गिलोय अपने आप में अमृता, तिपति का गड़ो, गुर्च, गुड़वेल, इसका जबरदस्त लाभ है। मैं तो कहता हूं हर घर के अंदर गिलोय, तुलसी और एलोवेरा, ये तो गमलों में आप लगा सकते हैं। इनको लगाएं, रोज सेवन इनका करें तो आपको सामान्य रोगों से लेकर के और टीबी, कैंसर तक के बड़े रोग और किसी भी तरह का कोई बॉडी में इन्फेक्शन, बैक्टीरियल, वायरल प्रॉब्लम्स कोई होंगी ही नहीं। खैर, गिलोय का सेवन करने से भी स्वाइन फ्लू पूरी तरह से अच्छा हो जाता है। मैं पांच चीजें तो सबके घरों में मिल जाती हैं, उसी का काढ़ा बना करके आप पी लीजिए, स्वाइन फ्लू अच्छा हो जाएगा। ऐसे भी ये सर्दी जुकाम का एक तरह से आप ये सोच सकते हैं कि उसका जो है एक तेज रूप है, माने सर्दी जुकाम होती है तो भी व्यक्ति को प्रॉब्लम होती है, लेकिन स्वाइन फ्लू में वो जो उसका इन्फेक्शन का जो लेवल है वो थोड़ा सा ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप घर में एक दवा बना सकते हैं। सभी के घरों में हल्दी होती है, हल्दी करीब एक ग्राम, लौंग पाँच सात, हल्दी, लौंग, काली मिर्च, ये तीन चीज़ें तो सभी के घरों में होती हैं। तो तीन से पाँच काली मिर्च, एक ग्राम से दो ग्राम के करीब हल्दी और पाँच सात लौंग, लौंग, काली मिर्च, हल्दी, फिर तुलसी के पाँच सात पत्ते और गिलोय की करीब एक फीट के करीब डंडी, या गिलोय ताज़ी ना मिले तो गिलोय एक चम्मच के करीब, ऐसा हम क्वाथ भी उपलब्ध कराते हैं। इसको उबाल करके पी लिया तो स्वाइन फ्लू अच्छा हो जाता है सौ प्रतिशत। गिलोय की गोली भी खिला दें, उससे और ज़्यादा लाभ होगा। और लक्ष्मी विलास रस संजीवनी वटी ये खाने के बाद एक एक गोली दे दें। बुखार भी यदि हो गया है तो उनको सुदर्शन घनवटी भी दे सकते हैं। तो सुदर्शन घनवटी, लक्ष्मी विलास और संजीवनी वटी ये खाने के बाद दे दिया, और गिलोय घनवटी इसको खाली पेट खिला दिया। किसी भी तरह के इन्फेक्शन में आरोग्यवटी जो तुलसी, गिलोय और नीम के प्रयोग से हम बनाते हैं, तो इसको भी खाली पेट एक एक गोली, दो दो गोली दे सकते हैं। इससे स्वाइन फ्लू सौ प्रतिशत अच्छा हो जाएगा। हाँ, PRANAYAM जरूर करें, क्योंकि PRANAYAM करने से एक तो हमारा फेफड़ा अच्छा होगा, क्योंकि स्वाइन फ्लू का सबसे ज़्यादा इफेक्ट जो है हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम पर ही होता है। इसलिए भस्त्रिका, कपालभाति, उज्जाई, ये गले को भी पकड़ता है स्वाइन फ्लू, और अनुलोम विलोम इसको जरूर करें। और ज़्यादा इन्फेक्शन बढ़ जाता है तो स्वासारी 20 ग्राम और 20-25 ग्राम से तुपलादि करीब 20 ग्राम त्रिकुटा चूर्ण और 5 ग्राम प्रवाल पिष्टी, 5 ग्राम अभ्रक भस्म, 10 ग्राम अमृतासत और 1 से 2 ग्राम स्वर्ण वसंत मालती, ये सब पाउडर मिला लें और 1-1 ग्राम शहद के साथ ले लें तो स्वाइन फ्लू भी अच्छा हो जाएगा। और स्वाइन फ्लू के कारण से जो भी उसकी बॉडी पर आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं, उसके कई तरह के कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, उससे भी आप 100% छुटकारा पा सकते हैं। दस्त किसी भी आदमी को ऐसे ही लाइफ में कभी भी हो जाता है। यात्रा में होते हैं तब भी कई बार डायरिया हो जाता है। कोई खाने की चीज़ अनुकूल नहीं पड़ी, पानी कहीं का अनुकूल नहीं पड़ा, उससे भी ये डायरिया की प्रॉब्लम हो जाती है, दस्त की प्रॉब्लम हो जाती है। जिनके आंतें और लीवर वीक है उनको भी ये प्रॉब्लम बार बार हो जाती है। एक तो कपालभाति PRANAYAM नियमित रूप से करें तो आपको ज़िंदगी में कभी ये दस्त की प्रॉब्लम होगी नहीं। आपकी आंतें, आपका लीवर बहुत मजबूत रहेगा, क्योंकि मैं इसको खुद देखता हूँ, मुझे कभी डायरिया की प्रॉब्लम होती ही नहीं है, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ। दूसरी बात यह है कि कभी भी ये प्रॉब्लम हो जाए तो खिचड़ी और दही खा लें, डायरिया एकदम अच्छा हो जाता है। अनार का दाना ले लें, अनार का दाना खांसी के लिए भी बहुत अच्छा होता है, ये पेट के लिए, कोलाइटिस के लिए भी बहुत अच्छा होता है, ये हार्ट के लिए बहुत ज़बरदस्त लाभ करता है। इसलिए कहते हैं ना, एक अनार सौ बीमार। और दस्त तो तुरंत ठीक करता है, इसलिए अनारदाना खा लिया और उससे एकदम अच्छा हो जाता है ये दस्त, और छाछ में लवण भास्कर चूर्ण या हिंगवष्टक डाल करके पिला देते हैं, उससे भी दस्त एकदम अच्छा हो जाता है। छोटे बच्चों को भी दस्त होते रहते हैं, तो आप उनको भी यही खिचड़ी दही का प्रयोग, उनको भी छाछ का और लवण भास्कर का प्रयोग, ऐसे ही घर में ही थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा जीरा छाछ में डाल करके पिला दिया और अनार के दाने दे दिए, बेल का जो है प्रयोग करवा दिया, बेल को ऐसे थोड़ा सा आग में भून करके भी खिला देते हैं, उससे भी जो है ये डायरिया अच्छा हो जाता है। और ऐसे ही बेल का पाउडर जो है वो पानी के साथ लेने से भी डायरिया अच्छा हो जाता है। एक घरेलू उपाय और बता देता हूँ, जो है घर में शंख भस्म और मुक्ता शुक्ति भस्म, ये दोनों भस्म आपको पतंजलि चिकित्सालयों से, आरोग्य केंद्रों से मिल जाती हैं। तो शंख भस्म 10 ग्राम और मुक्ता शुक्ति भस्म 10 ग्राम, दोनों को मिला करके रख लें। और जब भी कभी ये इस तरह की प्रॉब्लम हो तो बड़ों को आधा ग्राम, छोटे बच्चों को 1/4 ग्राम शहद से मिला के चटा दें। घर में कुटजारिष्ट रखा करें, कुटजारिष्ट 2-2 चम्मच बड़ों, छोटे बच्चों के लिए और बड़ों के लिए 4-4 चम्मच। हमने तो यहाँ तक देखा कि पशुओं को भी जो है, खास करके जो पशुओं के छोटे बच्चे होते हैं उनको ये बार बार दस्त की प्रॉब्लम हो जाती है, उनको भी हमने ये कुटजारिष्ट जो है थोड़ी ज़्यादा मात्रा में मनुष्य से उनकी 4 गुना या 8 गुना तक डोज हो जाती है छोटे छोटे बड़े पशु के अनुसार। तो कुटजारिष्ट पिलाने से भी 100% दस्त में लाभ होता है। तो ये कुछ घरेलू उपाय आपको हमने बताए, और घर में ये छोटी-छोटी समस्याएं होती ही रहती है, इनका हम यदि प्राकृतिक तरीके से उपाय करते हैं तो हमारे लिए बेहतर होता है। छोटे बच्चों को अक्सर निमोनिया की प्रॉब्लम हो जाती है, उनको फिर बुखार बहुत तेज होने लगता है, फिर पसली भी चलने लगती है और बच्चों को कई बार तो श्वास भी रुकने लगता है, बहुत दिक्कत आ जाती है। ऐसी परिस्थिति में पहले हमारी माताएं बहनें अदरक का रस, फिर तुलसी के पत्तों का रस और शहद मिलाकर के बच्चों को चटा दिया करती थी। ये तो लाभ उसमें करता ही करता है, इसमें थोड़ा और जो है AYURVEda की औषधियाँ प्रयोग करें तो जल्दी लाभ हो जाएगा। सीतोपलादी चूर्ण तो हर घर में रखा करें। ऐसी ही सर्दी जुकाम, निमोनिया, खांसी बच्चों को हो जाए तो सीतोपलादी चूर्ण आधा आधा ग्राम ऐसे लेकर के और शहद से चटा देते हैं, उससे लाभ हो जाता है। लेकिन जब निमोनिया हो जाता है, पसली चलने लगती है, कब ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ऐसी परिस्थिति में अकेले सीतोपलादी से काम नहीं चलेगा। सीतोपलादी चूर्ण 25 ग्राम, तो उसमें 20 ग्राम स्वासारी मिला दें और 20 ग्राम त्रिकुटा मिला दें, उसमें 5 ग्राम अभ्रक भस्म, 5 ग्राम प्रवाल पिष्टी, 10 ग्राम अमृता सत और एक दो ग्राम उसमें स्वर्ण वसंत मालती रस भी मिला सकते हैं, तो ये शहद में मिला करके चटाते हैं, इसका ज़बरदस्त रिजल्ट आता है। और जिन बच्चों को ये प्रॉब्लम होती है उनको दिव्य धारा आप घर में भी बना सकते हैं इसको, और आश्रम की भी बनी हुई दिव्य धारा अथवा पतंजलि बाम का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। घर में आप 10 ग्राम कपूर, 10 ग्राम अजवाइन सत और 10 ग्राम पिपरमेंट, इनको मिला करके इसमें 10 ग्राम आप ये यूकेलिप्टस का ऑयल और 1-2 ग्राम लौंग तेल भी मिला दें तो और ज़्यादा अच्छा हो जाता है। ये जहाँ पर भी छाती में बलगम कफ होता है वहाँ पर इसको लगा लीजिए, ऐसी सिर में दर्द होता है तो उसमें भी लाभ करता है। पुराना गाय का घी रखा हो तो उसको भी छाती पर ऐसे मसाज करने से, गर्म तेल की मसाज, सरसों का तेल हो तो उसकी भी मसाज करने से, नहीं तो पुराना गाय का घी रखा है तो उसकी मसाज करने से भी ये पसली चलने में लाभ होता है। जिन बच्चों को निमोनिया की प्रॉब्लम है उनको भी, और ऐसे बच्चों को किसी को भी बुखार आता है तो उसके लिए गिलोय घनवटी, ये छोटे बच्चों को आधी गोली और बड़े बच्चों को एक एक गोली दे सकते हैं। इससे तुरंत बुखार और किसी भी तरह का निमोनिया हो, किसी भी तरह का बुखार हो, वो उससे तुरंत अच्छा हो जाता है। तो यह भी बच्चों के लिए बहुत अच्छा है, किसी भी तरह का उनको बुखार हो, गिलोय घनवटी का प्रयोग। टाइफाइड, गांव में इसको मोती झारा भी बोलते हैं, दाने वाला बुखार भी बोलते हैं, और ये लंबा चलता है। इससे एक तो लीवर पूरी तरह से बैठ जाता है, भूख लगनी कम हो जाती है और थोड़ा-थोड़ा बुखार लगातार बना रहता है। और एक बार जिसको टाइफाइड हो जाए फिर ज़िंदगी में अक्सर वो उभर नहीं पाता है। मैंने देखा है जिन बच्चों को बचपन में टाइफाइड हो गया फिर ज़िंदगी भर उनकी अच्छी सेहत नहीं बन पाती है, उनका इम्यून सिस्टम एकदम वीक हो जाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता उनकी कमज़ोर पड़ जाती है। क्या करें टाइफाइड के लिए? टाइफाइड के लिए जो एलोपैथी में दवाएं दी जाती हैं वो इतनी जब खतरनाक होती हैं कि उससे फिर आदमी का पूरा सिस्टम ही बैठ जाता है। ये आंत्र ज्वर है, आंतों में इसमें सूजन आती है, लीवर भी इसमें कमज़ोर पड़ जाता है और फिर आदमी सोचता है कि बस अब तो मैं ठीक नहीं हो सकता। एक तो गिलोय घनवटी, छोटे बच्चों को, बहुत छोटे बच्चे हैं तो आधी गोली, आठ दस साल के बच्चे हैं तो एक एक गोली, एक एक गोली गिलोय घनवटी बच्चों को, और बड़े दो दो गोली भी ले सकते हैं, सुबह दोपहर शाम। और गिलोय घनवटी के साथ साथ जिनको भी टाइफाइड होता है, बुखार ज़्यादा है तो सुदर्शन घनवटी भी ले सकते हैं। और एक ज्वरनाशक क्वाथ हम बनाते हैं, वो ज़बरदस्त लाभ करता है इसके अंदर। एक बस एक चम्मच उबाल करके पिला दो, कैसा ही बुखार हो वो तो एकदम ठीक हो जाता है, और इसमें भी ज़बरदस्त लाभ होगा।
टाइफाइड के लिए, मोतीझारा के लिए, इस दाने वाले बुखार के लिए सबसे अच्छा और 100% इसका इलाज, जिसको आम भाषा में बोलते हैं ना एकदम गारंटेड ट्रीटमेंट इसका, वो है 4 से 5 मुनक्का और 8-10 अंजीर और 1 से 2 ग्राम खूब कला, ये राई से भी छोटा दाना जैसा होता है। 1 से 2 ग्राम, माने बच्चे हैं तो 1 ग्राम, बड़े हैं तो 2 ग्राम तक ले सकते हैं। छोटे बच्चे हैं तो 2 ही मुनक्का ले लिया, बड़े हैं तो 4 ले लिया, और बड़ी उम्र है तो 10 तक मुनक्का ले सकते हैं। छोटे बच्चों को 1-2 अंजीर, बड़े 4-5 अंजीर ले सकते हैं। तो मैं बड़े के हिसाब से डोज बता रहा हूं, करीब 1 से 2 ग्राम खूब कला, 4 से 5 अंजीर और 8-10 मुनक्का, इनको लेकर के सलबट्टी पर ऐसे चटनी बना ली और चटनी बना करके इसको खिला देते हैं। खाने में भी अच्छा लगता है, मुनक्का अंजीर तो अच्छा ही लगता है, बस मुनक्का के बीज निकाल देते हैं। तो मुनक्का, अंजीर और खूब कला, ये जो खुराक बताई, एक सुबह एक बार शाम को दे दें और गिलोय घनवटी और बाकी जो उपाय बताया उसको करें। बस इसमें खास सावधानी ये होगी कि इससे बुखार तो ठीक होगा ही और ये टाइफाइड भी अच्छा होगा, भूख भी अच्छी लगेगी। खाने में परहेज करें, केवल और केवल दूध पिलाएं भूख लगने पर, चीकू खिलाएं या सेब पपीता आदि भी फल खा सकते हैं, मूंग का दाल का पानी भी पी सकते हैं या बहुत पतली मूंग की दाल भी दे सकते हैं। चीकू, मूंग की दाल या मूंग की दाल का पानी, दूध या और कोई हल्का फल जैसे मैंने बताया कि पपीता और सेब आदि का भी प्रयोग किया जा सकता है। बस इतना करें और किसी का 3 दिन में, किसी का 5 दिन में ये टाइफाइड अच्छा हो जाता है। बच्चों को टाइफाइड की तेज़ दवा कभी मत दीजिए, नहीं तो उनको डायबिटीज़ हो सकती है। ये हमने देखा, इसलिए आपको बता रहे हैं, छोटी उम्र में बच्चों को टाइफाइड की, पेट के कीड़े की या बुखार की तेज़ दवा देने से उनका हमेशा के लिए पेनक्रियाज खराब हो जाता है और उनको डायबिटीज़ हो जाती है। जो आपको हमने इलाज बताया है, इससे कोई हानि होने की तो संभावना है ही नहीं, ये लाभ ही लाभ होगा और टाइफाइड 100% ठीक होगा।